तो गाईज आपका स्वागत है शो टाइम में जहाँ पर हम आपके लिए लाते हैं Amazing Explanations सब सीरीज के और मुवीज के जो आप देख सकते हैं इस चैनल पे अगर चैनल पे नहीं है तो दूसरी सीरीज दित रहा की The Vampire Diaries, The Originals, The Legacies of The Stranger Things देख सकते हैं और अब शुरू करते हैं आज की नहीं Amazing सीरीज पे जो है Riverdale जिसको हम आज स्टार्ट करने चाहरे हैं तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ही कहता हूं गाईज वीडियो को ज़रूर लाइक करना जिससे हैं कि मैं सीरीज को continue रख सकूँ और आपके लि यह कहानी है Riverdale नाम के एक छोटे से टाउन के और वहां के लोगों की कहानी जो दूर से तो बिल्कुल नॉर्मल टाउन दिखता है बर जब आप पास से देखते हैं तो वहां पर बहुत सारी मिस्टी देखने को मिलती है और बहुत जादा darkness देखने को मिलती है यह उसी के बा Jason और Shell नाम के Blossom Twins नदी में बोट से कहीं जा रहे थे और हम देखते हैं उस मॉमेंट पर एक तूफान आ जाता है जिसमें Jason गायब हो जाता है और Shell को पतानी उसका भाई कहां पर है और बहुत जादा emotional हो जाती है और Delton नाम का बंदा अपने क्रू को वहां पर जंगलों मे गिर गया था और इतने तुफान के बीच में पता नहीं हो कहां चला गया हम देखते हैं पुलिस उसे ढूणने का भी ट्राइ करती है बड़ वो कहीं नहीं मिलता है और वहीं हम देखते हैं कपल को जो हाँ पर खड़ा था और बोलता है काश की Jason Blossom एक दरदनाक मोध मराओ उससे बेटर उसके लिए कुछ नहीं हो सकता और हम देखते हैं वो लोग उससे बहुत जदा हेट करते थे Jason से और यहां पर Jason गायब है और शायद वो मर चुका है बड़ उसकी बोड़ी अब तक नहीं मिली है और यह देख कि उसकी जो ट्विन सिस्टर है शेल वो बहुत ज टाउन में नए है वो आचुके हैं और पता चलता है कि पहले इस टाउन में रहा करते थे बटे लंबे टाइम बाद वापस आए हैं और शायद वरोनिका के हस्बेंट के साथ कोई शू चलने लग रहा है इस वज़े से उनकी लास्ट प्रोपर्टी है जो हर्माइनी के नाम चाती थी और वहाँ पर इंजॉई करना चाती थी और वही हम अगले सीन में देखते हैं बैटी कूपर नाम की लड़की को जो अपने गे बेस्ट प्रेंट केविन के साथ में थी और वह तोनों खुश थे कि उनका समाविकेशन खतम हो चुका है और वहाँ पर बैटी को बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं और नेक्स मोमेंट पर हम देखते हैं बैटी अब जाती है आर्ची के साथ पर डिनर में पॉप्स नाम के एक रेस्टरॉंट में हम देखते हैं वो दोनों अपने समाविकेशन के बारे में बात करने लगते हैं जहाँ पर आर्ची हम देखते हैं जो उनकी म्यूजिक टीचर है हम देखते हैं जब यह सारी बाते होने लग रही थी वहाँ पर वरोनिका लोज नाम की लड़की जो हमने पहले देखा था वह आती है उसी रेस्टरॉंट के अंदर और यह देखते हैं आर्ची एकदम खुश हो जाता है और उस स्कूल के अंदर कर रहाना है और हम देखते हैं यह कहने के बाद वहाँ से चली जाती है वरोनिका क्योंको उसकी मौन भार बेट कर रही थी और हम देखते हैं अब अगले दिन जहां पर उनका फर्स डे अफ स्कूल था और यह देखके सब लोग खुशते तयार होने लग र इस वज़े से अपनी डैड की हलप नहीं कर रहा है और वही हम अगली सीन में देख पाते हैं बैटी कूपर को जहां पर अपनी मौम के साथी और हम देखते उसके मौम साफ कर देती है कि बैटी कूपर को अपने फ्यूचर पर ध्यान देना पड़ेगा और बैटी के लिए स्पाना सबसे इंपोर्टेंट है राइट नाओ और अपनी बहन पोली की तरह ना हो जाए पहले वह अच्छी बच्ची थी बट तिंग इस जब से जेसन ब्लॉसम उसका बॉइफ्रेंट बना था सब कुछ खराब कर दिया था उसने अपनी लाइफ में और अपनी जिंदगी खुर्ब बरबाद कर दी और वहीं पर हम देखते साफ कर देती है बैटी की अपनी बहन के जैसे बिल्कुल भी नहीं है और उसका दोस्त आरची है मानता उसका भी रेड हेयर है बट तिंग इस वो बिल्कुल भी ब्लोसम जैसा नहीं है और यह कहने को वहां से चली जाती है और अब हम देखते हैं आरची को जो अपने सॉंग्स तो लिख रहा था बट उसे डाउट था कि वो परफेक्ट है नहीं है और तभी हम देखते हैं उसके दूसरे जो दोस्ते वो उसको फुटबोल के लिए ब्लान लगते है और बोलते तो बहुता स्ट्रॉंग हो चुका ह और हम फुटबोल में amazing करेंगे बढ़ हम देखते हैं आरची का इसमें कोई interest नहीं था वो सीधा एक group के पास जाता है जो singing करती है अपने school के अंदर और pussy cat नाम है उसका और हम देखते हैं उनके पास जाने के बाद request करता है कि क्या वो उसके song में help करेंगे और क्या उसका गा लाएंगी बढ़ हम देखते हो तीनों मना कर लेती है और जो उनकी लीडर थी तो बहुत ही जाद रूडली बात करती आरची से और उसको साफ मना करती है क्योंकि pussy cat खुद के गाने लिगती है और वो खुद गाती है उन्हें किसी की help की जरुत नहीं है और बेस्ट बैंड बनके रहेंगी और यह कहने के बात आरची को साफ मना कर देती है और वहीं पर हम देखते हैं बैटी को जो वरोनिका को पूरा स्कूल दिखाने लग रही थी और मुझे पता है मेरे डैड को लोग शैतान भी कहते हैं I know this और ये कितने लोग को पता है और तभी हम देखते हैं Betty को ये बात पता थी वह पूरे स्कूल को भी कि वरॉनिका लोज के जो फादर है वो बहुत ही evil इंसान है और ये देखके वरॉनिका को बिल्कुल अच्छान लगता है कि सब लो भाई जेसन भी ऐसा ही चाता और ये कहने के बाद मैच को continue कराती है जो उसके भाई की death की वज़े से cancel हो गया था हम देखते हैं और वही हम देख पाते हैं आर्ची को जो अपनी टीचर मिस ग्रंडी को देखने का try कर रहा था बट वहां से मिस ग्रंडी उसको ignore करने का try कर र और वहीं पर हम देखते हैं आर्ची उन्हें बोलने के कोशिश भी करता है कि वह उन से म्यूजिक के तोर पर मिलना चाता है और तब हम देखते मिस ग्रंडी बोलती है कि तुम appointment के साथ आना और प्लीस वैसे मत आओ और हम देखते हैं यहां पर मिस ग्रंडी उसे ignore करने का try क कर रही थी और यह देखके आर्ची को थोड़ा बुरा लगता है वहीं हम देखवाते हैं अगले सीन में जहां पर लंच ब्रेक में अब आर्ची बैटी व केविन के साथ बैटके लंच करने लग रहा था वहां पर हम देखते हैं वरोनिक आती है और थोड़ी डिप्रेस दि अगेर जाता है और भहाँ पर हम देखते हैं आर्ची बोलता है उसको कुछ काम है उसको जाना होगा और हम देखते हैं वरोनिका बहुत रहे देख से पना अमेजिंग लुशेक बनाता है फुटबोल खेलता है और एकदम पर्फेक्ट है पर्टम देखते है आर्टी वहां से चला जाता है मिस्स ग्रंडी के पास में क्योंकि उसे म्यूजिक और सीखना था और अपने जितने भी लिरिक्स ते वह दिखाने थे हम देखते है उसके जाने के पास शेयल भापर आके बै जाने ही लगती है वर देखते हैं वरॉनिका बात करती है बैटी से और लुटे हम को ट्राइए करना चीए और तब हम देखते हैं बैटी हाँ तो कह देती है बट उसको self-confidence चाहिए तर आप हम देख पाते हैं कि दोनों अपना best perform करते हैं व्हों अच्छा नहीं था और यह क के शेयल बोलती है कि तुम्हारा इंप्रेसिव नहीं था जो भी तुमने किया ये चेयर लीडिंग के नाम पे इंटर्वी पॉर्शन में शाय तुम अच्छा कर सको बैटी तुम अपनी सिस्टर के बारे में क्यों नहीं पताती हो और मेरा जेसन के बारे में और वही हम देखत उसे घर से दूर भेजना पड़ा तभी हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा गुस्ता अनलगता है बैटी को इसा बताते हुए और ये कहने के बाद बैटी बोलती है आम सोरी जो तुमारे भाई के साथ हुआ है और मुझे तुमको और प्रोब्लम में नहीं डालना है और य अब हम देखते हैं शेल ले लेती है वरोनिका को अपनी टीम में और वहां से बेजने का ट्राइ करती है बैटी को बट साफ कर देती है वरोनिका कि ऐसा वो बिलुकुल नहीं होने देगी वो समझती है शेल क्या कर रही है वो रिच है वो पारफूल है तो कुछ भी करेगी ऐसा सब के पास नहीं होता है, पहले उसके पास भी पैसा था, बट वरोनिका आम बन चुकी है, क्योंको इसके फादर की कोई लोस हो चुके है, तो समझती है कि कैसा होता है नॉर्मल होना, अगर वो चाहेगी तो धोनों आएंगे, वरना उनमें से कोई भी नहीं आएगा टीम में, और ये कहने के पाद बैटी के साथ परोनिका चली जाती है, वो शेरल को बहुत गुस्ता आता है, और वही हम अगले सीन में देख पाते है, आर्ची को, जो मिस ग्रंडी के पास जाता है, म्यूजिक के लिए, और हम देखते हो बोलती है, हाँ म्यूजिक तो सही है तु नहीं सुना, और अगर बताना भी चाओगत क्या बताओगे, कि तुम मेरे साथ महां क्या कर रहे थे सुबह 6 बजे, और ये कहने के बाद साफ मना करती है, तुम उस चीज़ को भूल जाओ, लाइफ में आगे बढ़ो, और मुझे भी जाने दो, तुम को यह ओर टीचर ढू उसको Music लिखने के लिए Time चीगे था, और वहां पर घर पे कह दिया कि इसको Football खेलना है, और फुटबोल वालों कह दिया कि इसको घर पे काम करना है, और इस Time को बचाते हुए वो Music पर concentrate करेगा, और अब हम अगली Scene में देख पाते हैं, कि Cheryl ने दोनों को Choose कर लिया था अपनी चेर लेडिंग टीम में और वहाँ पर दोनों बहुत साथा खुश दिखाई दे रहे थे और यहाँ पर कोश्चन था सबसे बड़ा बेटी का कि क्यों हेल्प किया वरोनिका ने उसे बड़ता भी वरोनिका बताने लगती है क्यों पहले शेरल से भी बेकार थी उसके पास पैस दोक में रहते हुए बिहेव कर रही थी और हम देखते हैं यह पता करने के बाद आप पॉली के बारे में पता करती है वरोनिका कि पॉली और जेसन डेट कर रहे थे जिससे उसके पेरेंट्स बिल्कुल भी खुश नहीं थे और जेसन और उसकी लड़ाई होने पर हमारे पे पेट के लिए पुछवाती है उसे जिसते कि वो बैटी के साथ जा सके बटम देखते हैं उसको इतना इंटरस्ट नहीं था तो वहाँ पर वरोनिका भी जोइन करती है जिसते कि वो तीनों एक साथ पार्टी में जा सके और अब हम देख पाते हैं कि घर आ चुकी थी बैटी और वो बहुत जादा खुश है क्योंकि वो डांस में जाने वाली है वो चेर लेडिंग टीम में आ चुकी है बट उसकी मौम यह देखके बिल्कुल खुश नहीं होती है और बोलती है तुम यह नहीं करोगी बट बैटी बोलती है मैं आपके लिए सब कुछ करती हूँ आप करती है कि जो उसकी मर्जी हो वो करे और उसको प्लीज फोर्स ना किया जाए और यह कहने बहुत वहां से चली जाती है और यह देखके बैटी की मौम को बहुत गुसा आ रहा था और वहीं पर हम अगले सीन में देख पाते हैं आर्ची के डैड को जिसकी मिस्टर एंट्रू वरिनिका लॉज की मौम हर्माइनी लॉज आ चुकी थी और बात करने लगते है कुछ पैसों की पार्टनर्शिप की और बोलती है उसके पास कुछी पैसा बचाया और वह इंवेस्ट करना चाहती है अब हम देखते हैं एंड्रीव बिलकुल मना कर देता है उसके साथ काम कर करने के लिए और यह देखके हर्माइनी को थोड़ा बुरा लगता है क्योंकि उसकी लास्ट होप्स खतम होने वाली है उसके हस्बेंट के लगबग प्रॉपर्टी बिक चुकी है और सीज हो चुकी है और उसके पास अब ज्यादा पैसा नहीं है और यह देखके हो प्रॉपर्टी उसे कहीं रास्ते में जैसे खोल के देखती है उसके अंदर पैसे रखेते और यह देखके समझ जाती है और बोलती है रैम इस बार तुमने क्या कर दिया और यह सोचते वर टेंस्टोन लगती है इतने सारे पैसों को देखकर भी मतलब कोई तो बड़ी गड सब्सक्राइब कि उसके कोच का फोन आए था वह पता कर रहा था कि यह क्यों कोचिंग के लिए नहीं आ रहा है और क्या फादर का ऐसा बिजनस है और तभी हम देखते हैं इस टाइम पर आर्शी पगड़ा गया था कि वो दोनों से जूट बोल रहा था और हो सच बताता है क वो म्यूजिक में इंट्रेस्ट लेन लगा है उसे बिजनस नहीं करना है उसके फादा के साथ पर हम देखते हैं उसका फादा थोड़ा निराश होता है बट बोलता है कोई नहीं यह तुम्हारी मर्जी है बट अपने डिशिजन लाइफ के सोच समझ करेना क्यों हर डिशिजन अर्ची को और हम देखते हैं आर्ची थोड़ा कन्फ्यूस सा दिखता है बट वो जैसे मिस ग्रेंडी को देखता है उसके पास जाता है और उसे बात कर लगता है कि उसको कुछ तो बताना पड़ेगा शायद जेसन के मटर मिस्ट्री सोल फो सके वो गन की अवाज शायद ज हो सकता है तो मैं फूछ न तो पूछ सकते हैं और हम देखते हैं आर्ची उससे चाता है और मंडे को से मिलेगा एक्स्टा क्लास के लिए जिसते कि उस तरिफ मूजिक पे ध्यान देंपाए और हम देखते हैं इस मोमन पर मिस ग्रंडी उससे मिलना और इंटिमेट होने को उसकी सबसे बड़ी गलती समझ रही थी और वही पर हम देखते हैं आर्ची के पास आजाती है बैटी और हम देखते हैं बैटी बोलती हम कितने पावर कपल बन सकते हैं ना मैं शेर लेडिंग में हूँ तुम फुटबॉल में हो और इट्स पर्फेक्ट बढ़ हम देखते हैं आर्ची को इसमें इंटरस्ट नहीं था और वह भी भी मिस ग्रंडी को पसंद करता है और यह देखते हैं कुछ तो समझ आता है बैटी को और वो थोड़ा दूर होने लगत देखते कोई ड्रामा क्रिएट हो सकता है के नहीं परम देखते शेल कोई प्लान कर रही थी ड्रामा करेट करने का इन तीनों दोस्तों के बीच में और फिर हमागली सीन में देखते शेल अपने घर पे आफ्टर पार्टी रखने लग रही थी और वहापर सब लोग आचुक करते हैं कि उनकी लाइफ कैसे चल रही है और वहां पर वरोनिका को सिर्फ यह जानना था कि आर्ची पसंद करता है कि नहीं बैटी को साफ कर देता है बैटी उसकी बच्छपन की दोस्त है बेस्ट फ्रेंड है बट उसके लिए कोई फीलिंग नहीं है उसकी वह सिर्फ और यह देखके समझ जाते हैं शेल नहीं पूरा प्लान किया था यह सब अंडरस्टेंडिंग क्रियेट करने के लिए और हम देखते हो बैटी को ढूणने का ट्राइ करते हैं बट साफ कर देती है वरोनिका एकर हम साथ जाएंगे तो और बैटी को कुछ और गलत लगेगा और यह कहने के बाद वरोनिका घर चली जाती है जापर अपनी मॉम के पास जाने के बाद बहुत जादा गिल्टी फील कर रही थी वही हम देखते है इस मॉमन पे उसको ढूणने लगता है अलग-अलग जगाओं पे आर्ची और हम देखते हो रेस्टरांट में जाता है और बैटी उससे मिलना नहीं चाती है और उसका दिल तोट चुका है कि आर्ची उससे पसंद नहीं करता है बट आर्ची साफ कर देता है कि वो उसके बच्पन की दोस्त है वो उससे बहुत प्यार करता है बट उस तरीके से नहीं वो उसके लिए बहुत जादा परफेक्ट है ब पर हम देखते हैं जैसे नदी के पास जाने लग रहा था वहाँ पर गिरता है किसी से टकरा कर और पता चलता है कि वह जेशन की लाश थी और हम देखते हैं अब जेशन की लाश मिल चुकी थी और यह देखके पुलिस इंवेस्टिकेशन स्टार्ट करती है सब लोग वहाँ प एपिसोड में तब तक के लिए लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो गाईस अगर आपको ऐसी अमेजिंग सीरीज चाहिए तो रिकमेंट कर सकते हो कोमेंट बोक्स में थैंक्स पर वोचिंग टेक केर बाइबाइस सायना राइन टाटा एंड लाइक करते हो जाना